हेलो फ्रेंड्स मुनिकास किचन में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज हम बनाने वाली हैं मुंबई की फेमस स्ट्रीट फूड जंगली सेंडवीच इसे आप त्रिपल लेयर सेंडवीच भी बोल सकते हैं तो चलिए फ्रेंड्स बनाना स्टार्ट करते हैं जंगली सैंडवीच मुंबई स्टाइल जंगली सैंडवीच बनाने के लिए सबसे पहले हम उसकी पहली फिलिंग बनाएंगे उसके लिए यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है इस बाउल में मैंने वन फॉर्थ का बॉय्ड कॉन डाला है इसके बाद एक कप सिमला मिर्च बारिक चॉप डाल देंगे एक कप यहाँ पर मैंने रेड और यलो बेल पेपर लिया है इसे भी बारिक चॉप कर लिया है इसको भी इसमें डाल देंगे एक कप बारिक चौद गाजर डाल देंगे गाजर के बाद मैंने इसमें 100 ग्राम पनी डाला है स्वादा नुसार नमत डाला है और 1 ती स्पून ब्लेक पेपर पॉडर डाला है 1 ती स्पून चाक मसाला डाला है अब इन सब को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे फर्स्ट फिलिंग बनके रेडी है अब हम इसकी सेकेंड फिलिंग बनाएंगे जंगली सेंडवीच की सेकेंड फिलिंग बनाने के लिए यहाँ पर मैंने फिर एक बाउल ले लिया है इसमें सबसे पहले हम एक टेबल स्पून सेजवान चटनी डालेंगे देड़ चम्मट चिली सॉस डालेंगे हाथ टी स्पून चिली पॉर्डर डालेंगे स्वादा नुसर नमक डालेंगे एक टी स्पून चाट मसाला डालेंगे टू टेबल स्पून मयोनीज डालेंगे एक चोथाई कब ग्रेटेट चीज डालेंगे आधा कब ग्रेटेट पनी डाल देंगे और इन सब को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ये हमारी सेकेंड फिलिंग बनके रेडी है जंगली सेंडविच बनाने के लिए यहां तीन बड़े साइज के मैंने ब्रेड ले लिए है अब इसमें सबसे पहले हम बटर अपलाई करेंगे बटर लगाने के बाद हम इसमें ग्रीन चट्नी लगाएंगे तीनों में मैंने पहले बटर लगा दिया उसके बाद ग्रीन चट्नी लगा दि अब सबसे पहले हम फर्स ब्रेड लेंगे इसमें हम पहली फिलिंग लगाएंगे पहली फिलिंग को मैंने इसमें लगा दिया है अब इसके उपर चीज डाल देंगे चीज मैंने इसमें डाल दिया है अब दूसरा ब्रेट पलटने से पहले इसमें हम थोड़ी सी रेड चटनी लगा देंगे इसे हम इसमें पलट देंगे और इसके बाद इसमें पहले बटर लगाएंगे बटर लगाने के बाद फिर से हम इसमें रेड चटनी लगाएंगे अगर आपको रेड चटनी नहीं लगाना है तो आप ग्रीन चटनी भी लगा सकते हैं अब इसके उपर हम सेकेंड फिलिंग डालेंगे जो हमने ये second filling बनाई थि अब इसे हम इसके ऊपर डाल देंगे मैंने second filling इसमें अच्छी तरह से फिला दिये है अब इसके ऊपर हम cheese slice रख देंगे आपने देखा होगा जब आप इसे market में खाते हैं तो एकदम cheese ही रहता है इसलिए मैं इसमें पहले चीज स्लाइस रख रही हूँ और उसके उपर फिर ग्रेट चीज डाल देंगे अगर आप बहुत ज़्यादा चीज पशंद करते हैं तो आप चीज स्लाइस रखने के बाद बहुत ज़्यादा चीज डाल दीजे, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इस की भी कर सकते हैं चीज को अच्छी तरह से फैला दिया है अब तीसरी स्लाइस इसके ऊपर हम रख देंगे और इसके ऊपर हम बटर लगा देंगे और इसे 5-8 मिनट्स के लिए ग्रिल कर देंगे तो यह हमारी जंगली सैंड्वीच बनके रेडी है अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले और फ्रेंड्स अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्र जाइगा